ओम स्री गने साय नमदूस्तू एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तेरा मई सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन उम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फायदा होगा इनकी लवलाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और सुवास्थ की महत्पपुन जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेस का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेस कर आर्थिक इस्तिति को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तो साती सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही है यदि आप नौकरी बद आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुतसाहित करेंगी आपको अपने कारेच्छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक ये बहुत ये अच्छा समय है क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साती साथ आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अथवा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छि चाफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छित्र में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ति होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहार आजाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोन्नती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच यंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यता विवाद में फस सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों क भी किसी प्रकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जि आवशकता पढ़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मानसिक रूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुबव कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय ले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की वरद्दी हो सकती है लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत है तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत है तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रेतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती है तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, सदबाब, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छेत्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कारे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे या दोस्तो आरतिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जहां दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साती सात विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाय बनाएंगी जिन में उनको अवस्चे ही सफल तप्राप्त होगी नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिसानियां कुछ हद तक कम हो सकती है दोस्तो साती सात अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्वनान आदिश निर्वत्र होने के बाद किशी तालाव के किनारे जाकर मचलियों को आटे की छोटी छोटी गोलियां बना कर खिलाएं जा दोस्तो ऐसा करने से धन संबंदित सभी प्रेशानियों का अंत होता है और भगवान भोलेनात आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन होते हैं और भगवान भोलेनात के किरपा आप पर सदे बनी रहेगी जा दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेस ला आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भोलेना तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद